Hey guys, welcome, कैसे हो आप सब? तो मैं वापस आगे हूँ एक नम न्यू सिरीज के साथ जो कि अब मेरी फेवरेट सिरीज में से एक बन गई है और इसका नाम है Upload यह भी में 2020 में upload हुई है Amazon Prime में और इसकी रेटिंग्स कुछ इस तरह हैं जब इनसान मर जाता है तो उसके माइंड को वर्च्व रियलिडी में upload कर दिया जाता है और मेरे इसाब से एक क्यूट, सस्पेंसफुल और एक फ्यूचिरिस्टिक लव स्टोरी है तो आज मैं इसी सेरीज के बारे में बात करने वाला हूँ और आप सबको कुछ ने करना है तो स्टोरी सुरी होती है और हमें एक advertisement दिखती है Horizon Lake View की जिसकी tagline होती है कि live जीने के बाद इस दुनिया में आए और फिर हमें एक लड़की दिखाई जाती है जो मस्द गाना सुनते सुनते अपने office जाती है और वहाँ अपनी job पे काम करती है और इसका नाम होता है Nora और उसकी job अभी समझ में नहीं आती स्रीज में लेकिन मैं आपको समझाता हूँ जब इंसान मर जाते हैं तो उनको virtual reality में upload कर दिया जाता है और इस टाइम में इन virtual realities को heaven बोलते हैं और नौरा का काम होता है उन upload लोगों के साथ बाते करना और उनकी सारी problems का solution देना तो वह एक लड़की को upload करती है और उसको जगाती है और बोलती है welcome to the upload इसके बाद हमें एक लड़का दिखाय जाता है जिसका नाम होता है Nathan Brown जो कि अपनी कार में बैटके कोट पर काम कर रहा होता है अपने दोस्त के साथ और फिर वह अपने दोस्त को बाय बोलके अपनी futureistic car को auto mode से off करता है और उसको खुट ड्राइव करता है एक दम full speed में और फिर उसको police पकड़ लेती है और काईज यहाँ सब कुछ एक दो फ्यूचरिस्टिक होगा तो वीडियो देखकर हैरान मत हो ना फिर वो पुलिस से कार में कुछ प्रॉब्लम बता के घर सला जाता है और फिर उसका बेस्ट फ्रेंड जिमी आता है और पाइसिकल भी अपने आप चल रही होती है वाओ और फिर नेथन अपनी फैमिली के साथ डिनर कर रहा होता है और उसकी गल्फेंड भी वहाँ होती है इंग्रिट और अब इसकी गल्फेंड का इंटर देता हूँ ये एक बहुत अमीर फैमिली से बिलॉंग करती है और इसकी फैमिली के पास Horizon Lake View का Unlimited Data होता है Basically इसका मतलब है कि उसकी फैमिली मरने के बाद बाकी की जिंदिकी Horizon Lake View में बिता सकते हैं इतने अमीर होते हैं जबकि नॉर्मल लोग के लिए इंकल्यूडिंग नेथन की फैमिली के लिए भी Horizon एफोर्ड करना उनकी उकात के उपर होता है तो देखो अगर गाईज अगर आपको अभी कुछ समुझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज वीडियो को आगे देखो आपको पक्का समझाएगा और फिर उसकी गल्फेंड उसकी फैमिली उसको हस्पिटल ले जाते हैं और उसके पास दो आप्शन आते हैं अपरेशन थीटर या अप्लोड रूम अगर वो अपरेशन करवाता और फिर अगर बाईचांस मर जाता तो वो सीधह ही मर जाता बट अगर वो upload room में अपने आपको horizon में upload कर देगा तो वो बाकी की जिंदगी वर्चोर reality में जीएगा बाकी की जिंदगी लगभग infinite जिंदगी फिर अपनी girlfriend के कहने पर terms and condition में sign करके upload room में चला जाता है और वहाँ इसको जान से मार का इसको online upload करती है जाता है और फिर हमें नौरा दिखाई जाती है जिसके पास इसका data आता है और वो उसकी setting करती है और उसको नेथन की memory में कुछ memory false damage मिलती है तो वो सारी damaged file को अपनी personal drive में save कर लेती है और फिर इसको first time instruction देती है कि कैसे क्या करता है और नेथन वर्चोर reality में आ जाता है तो नौरा उसे समझाती है और कहती है कि यहां नए दोस बनाओ बहुत कुछ है यहां explore करने के लिए फिर नेथन सो जाता है और नौरा और उसकी fellow worker को नेथन काफी cute लगता है और next morning नेथन जगता है और सब कुछ explore करना start करता है और कुछ लोगों से मिलता है और उनको बताता है कि वो coder था बढ़ उसको यह बिल्कुल यार नहीं कि वो किस चीज में programming करता था जो कि काफी strange था और फिर इसको room में एक mini freeze दिखता है क्योंकि उसका horizon उसकी girlfriend के account से link है मतला अब वो उसकी मर्जी के बिना कुछ भी नहीं खरीच सकता और फिर वो lunch पे जाता है और वहाँ बहुत कुछ होता है खाने के लिए बट lunch time खतम हो जाता है तो उसका खाना उसके सामने गया हो जाता है और फिर वहाँ एक लड़का आता है Luke जिसको एक glitch पता होता है food का फिर से वो दोनों खाना खाते है और वो Nathan को बताता है कि यहाँ एक torrent है वहाँ मत जाना नहीं तो तुम delete हो जाओगी और फिर Nathan को Ingrid का call आता है और वो उसके account का password पूछता है और Nora को उसकी friend बता जेती है तो भागते हो जाती है और VR लगा के इसके सामने खड़ी हो जाती है और फिर इसको प्यार से समझाती है और वो समझ जाता है फिर Nora policy break करती है और उसको अपना नाम बता देती है और वो दोनों friends बन जाती है और फिर रात में जो आफिस में कोई नहीं होता तो Nora के computer से वो Nathan की सारी defective memory अपने आप delete हो जाती है और अब next day Nathan ने society का try किया था तो उसको एक pet therapy के लिए assign किया जाता है ताकि उसको अच्छा लगे और लोग उसको अपना pet दे रेता है और Nathan को लगता है कि बस वो एक pet है लेकिन वो बोलने लगता है actually real world में एक real therapist Nathan से बात कर रहा होता है और वो Nathan से पूछता है कि उसको यहां क्यों अच्छा नहीं लग रहा तो Nathan उसका answer देता है कि मैं independent होना चाता हूँ जैसा मैं मरने से पहले था और यहां वो सारी चीजे अपनी GF के choice के हिसाब से करता है उसको care जैसा feel होता है यहां पे तो धरीपिश्ट उसको एक task देता है कि बाहर जाके 5 लोगों से interact करो ताकि तुमको अच्छा feel हो और इस real world में Nora एक nightly app यूज़ करती है ताकि वो मरने के बाद भी जी सकें और मुझसे मिल सकें पर उसके dad पुराने खायलाद के होते थे वो real heaven में believe करते है और उनको लगता है कि उनकी wife real heaven में उनका wait कर रही है तो वो direct मरना चाते हैं जिस बाद से Nora काफी दुखी होती है और फिर next day Nora अपनी boss से मिल जाती है क्योंकि उसको horizon के लिए discount चाहिए होता है और उसकी company की policy के हिसाब से worker की ratings 4.6 star से अबब होनी चाहिए बट Nora की rating 4.5 stars होती है तो वो discount के लिए apply नहीं कर पाती तो उसकी boss मना कर देती है और उसको बोलती है कि अगर आज तुम 4.8 star कर लेती हो तो तुमको horizon में heavy discount मिल जाएगा और Nora sad होके चली जाती है और अब Nathan नहीं लोगों से interact करना start करता है और सबसे पहले उसको एक बच्चा दिखता है बढ़ उसका mood off होता है तो वो उससे rudely बात करके चली जाती है और फिर Nathan इंगरिट को call करता है तो वो Nathan के funeral के लिए ready हो रही होती है तो कि आज रात Nathan का funeral होता है और फिर Nathan और explore करता है और new dose बनाने के लिए बढ़ उसको कोई नहीं मिल रहा होता है और फिर उसको एक जगा Nora बैठी हुई दिखती है तो वो उससे बाते करने चला जाता है और Nathan समझ जाता है कि इसका mood off है तो Nathan normal बाते करता है और Nora उससे पूसती है कि आज तुमारे क्या plans है तो Nathan बताता है कि उसका आज रात में funeral है तो उसको आज वहाँ जाना है और फिर थोड़ी तर बात करने के बाद Nora वहाँ से चली जाती है और फिर Nathan को उसको रूम के बाहर एक old man दिखता है तो Nathan उसको अपनी list में add करने का सोचता है और वो उनसे बाते करने स्टार्ट करता है जैसा वो चाहते हैं और वो एकदम free होता है और वो बताता है कि वो एक car accident में मर गया था तो Mr. चोक उसको बताता है कि तुमारा murder हुआ है ना की accident क्योंकि तुमने दुनिया की सबसे बड़ी company का alternative तयार कर लिया था और Nathan ये सुनके एकदम हैरान हो जाता है और फिर हमें एक detective दिखाई जाती है जो Nathan के accident वाली car की जांच कर रही होती है और वो car का data निकालती है तो उसमें उस accident वाली रात का कोई data नहीं होता तो वो समझ जाती है कि कुछ गड़बड है और फिर Nathan नोरा को बुलाता है और उसको बताता है कि उसको कोई memory प्रप्लम हो रही है उसको कुछ चीज़े याद नहीं आ रही है तो नोरा को याद आता है कि उसकी कुछ memory defective ती और फिर वह वहंसे चली जाती है और फिर वही छोटू को कोई problem होती है और नौरा उसकी help करने जाती है बट वो खुश नहीं होता तो वो नौरा को 3 stars देता है और नेथन ये देख लेता है और फिर एक जगा और नौरा को 3 stars मिलते है जिससे वो काफी frustrated हो जाती है लेकिन फिर नेथन नौरा को बुलाता है और विना कुछ कियो उसको 5 star देता जाता है और वो उसको बार-बार 5 star देता जा रहता फिर नौरा बोलती है ऐसे तुम company के policy break कर रहा हूँ मुझको कुछ करने को दूँ तो नेथन उसके उसकी सारी problems बताने को बोलता है तो नौरा उसको अपनी सारी problems बताती है अपनी dad की problems दुसरे को लाइक करने लगते हैं और नेथन ठेरिपिस्ट को बताता है कि इसको यहां अच्छा रहना लगा है और लिस्ट में क्यूट एंजल लिखता है और नोरा अपने घर जाके नेथन की डिफेक्टेट मेमोरी पर रिसर्च श्टार्ट करती है जो कि इसने अपनी परसन कर देते हैं तो फिर कुछ टाइम के लिए तो वह एकदम सही लग रहा होता है लेकिन फिर उसकी नाक से खून बहने लगता है और उसका सर फट जाता है और सब यह देखके हैरान हो जाते हैं और नेथन लुक के साथ अपने फ्यूनरल में जाता है और नौरा भी नियुवा नहीं लेती जिसके लिए नेथन को बहुत बुरा लगता है और फिर नेथन इस पीस देता है बट वो थोड़ा ज्यादा बोल देता है इंग्रिट के बारे में और इंग्रिट और उसकी बहस होने लगती है और फिर इंग्रिट उसको बजट दिखाने लगती है कि वो कितना खर्च कर रही है तो नेथन इंग्रिट से गुस्से में बोल देता है कि इतनी प्रॉबलम है तुम उसको डिलीट कर दो और इंग्रिट डिलीट वालो आप्शन तक ले आती है फिर नेथन को गुस्सा भी आ रही होती है बट वो दुबारा मनना भी नहीं चाहता तो वो सौरी करता है और इंग्रिट कुछ नहीं करती और फिर नेथन नियोआक वाल यूट वाला वीउपन करता तो उसे वहाँ नौरा दिखती है तो उससे बहुत अच्छा लगता है और फिर वो करते हुए और नोरा रात में एक बंदे को call करती है जो नेथन की memory में था और वो नेथन का नाम सुनकर phone कर देता है और फिर अब नेथन नोरा को बताता है कि उसको आपस अपनी job करनी है real life में जो करता था वो बट नौरा का कहना थे कि अफ्लोड को एलाउ नहीं है वर करना फिर नौरा उसको एक जगा ले जाती है टूगिक्स और बताती है यहाँ पर वो लोग होते हैं जो हराइजन को एफॉर्ड नहीं कर पाते हैं तो उनको टूगिस का मंदली डेटा मिलता है और जब वो डेटा ख बी साफ दिख रहा होता है कि नेथन और इंगरिट की अब बिल्कुल भी पट नहीं रही होती है और नौरा अपनी दोस्को बताती है कि उसको नेथन पसंद आने लगाए और सच में यह दोनों साथ में अच्छे लगते हैं और फिर नौरा नेथन के साथ बात करने जाती है और नेथन बताता है कि उसने सुना है कि रियल लाइफ और आफटर लाइफ में कभी भी रिलेशनशिप नहीं चल पाती है तो नौरा भी उससे अगरी करती है और नेथन बताता है कि इंगरिट अब उसके साथ फिसकल रिलेशनशिप भी चलाने का ट्राइ करेगी तो वो से में देखकर बहुत सैड हो जाती है बट फिर नेथन और इंग्रिट के बीच कुछ प्राइवेट प्रॉबलम हो जाती है और इंग्रिट को लगता है कि यह सिस्टम प्रॉबलम है तो वो एंग्रिट को बुलाती है और नौरा को मजबूरी आना पड़ता है और फिर इंग्रि नेथन को एक सिस्केनी जीन्स पहन जाती है और वो भी इंग्रिट ने खरीदी होती है और इंग्रिट बोल देती है कि वो खेला नहीं रहना चाहती है इसलिए वो नेथन को फ्री नहीं करेगी और नेथन गुस्सा होके वहां से चला जाता है और फिर वो छोटू गुस्सा हो कुछ money भी दे जाती है और फिर लूग आता है और उसको nightly app में डो date मिलती है बट upload को nightly app से मिलने अलाव नहीं होता है तो great market चलने के लिए बोलता है ताकि वहाँ से कोई hack खरीद सके तो फिर Nathan पहले तो मना कर देता है क्योंकि उसको बेबी सिट करना होता है बट फिर वह राजी हो जाता है और यह लोग डार्क वैग में जाने के लिए एक secret रास्ते में गुश जाते हैं और वहां से एक great market में जाते हैं पर इनके पास सिर्फ एक घंटा होता है वापस आने के लिए फिर लूग अपना hack खरीदता है और छोटू के कहने पर Nathan वहां explore करना श्टार्ट करता है और वो एक hacker से अपने best friend का phone hack करवाता है कि वो क्या कर रहा है तो वो एक meeting में होता है और वो एक app के बारे में बात कर रहा होता है फिर लूग आता है और उनके पास 12 मिनट बचे होते हैं वापस जाने के लिए बट छोटू अचानक से गायब हो जाता है वो कहीं दिख ने रहा होता है और बहुत धूरने के बाद वो अपने अवितार को grow होने के लिए hack करवा रहा होता है वो जली ली टाइम खतम होने से पहले डार्क वेप से बाहर आ जाते हैं और इधर नौरा अपने डैट से मिलती है बट वो अभी भी अपलोड होने के लिए राजी नहीं हुए थे तो नौरा उनको नेथन के बारे हम बता देती है और बोलती है कि उससे मिल लेना एक बार और फिर वो वहाँ एक डाक्टर से damaged memory रिस्टोर करने का solution लेती है और फिर office जाकर उसको नेथन के memory पर apply करती है और वो देखती ही कि उसकी कुछ memory अपने आप उसके system से गायब हो गई है फिर वो अपने drive से उसको सारी memory वापस लाती है और इस साइड नेथन छोटू को सुला देता है और लूग party में चला जाता है अपनी date से मिलने और फिर कुछ time बाद छोटू की body में change आने लगते हैं और वो फिर एकदम से बढ़ा हो जाता है और हर को इसको घूर रहा होता है फिर पता चलता है कि वो लड़की बन गया है लोल और फिर वो एंजल को बुलाता है और नोरा नेथन पर काफी गुस्सा होती है और नोरा की दोस लू को पगड़ के लेके आती है पाटी से और फिर छोटू के कहने पर नोरा उसे वापस नॉर्मल कर देती है और वो डिटेक्टिव अपनी कार में होती है इंवेस्टिकेशन कर रही होती है बढ़ अचानक से उसकी कार ब्लेकाउट हो जाती है और वो बहुत चिल्दाती है बट कुछ नहीं होता और कार सीधे पानी में जाकर गिर जाती है और वो मर जाती है तो गईस आज के लिए इतना ही ये थी आज़ी स्टोरी सिजन वन की आगे की स्टोरी में नेक्स वीडियों बताता हूँ तो सब्सक्राइब करें बीना और घंटा वजाए बीना मत जाना और वोप यू रही लाइक इट तो सी यू सून बाई बाई